Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class one Hindi Arihant workbook में शुद्ध अशुद्ध शब्द। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने आपको वर्णमाला के बारे में बताया था, तो आज मैं आपको शुद्ध अशुद्ध शब्द के बारे में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि शुद्ध अशुद्ध किसे कहते हैं, शुद्ध और अशुद्ध क्या है। ठीक है, तो हर भाषा में वर्तनी यानी कि बातों को लिखने का एक तरीका होता है। ठीक है, कोई भी भाषा होता है, जो भी भाषा होता है, हर भाषा में जो अपनी बातों को लिखने का एक तरीका होता है। ठीक है, और लिखते लिखते हमसे कई प्रकार की गलतियां भी होती है। इनमें से कोई, इनमें से जो होते हैं बहुत सारी ऐसी त्रुटियां होती है जो कि इतनी प्रचलित हो जाती है कि उन्हें ही सही मान लिया जाता है। सही तरह से लिखा गया शब्द शुद्ध है, जो भी हम लोग सही सही लिखते हैं तो उसे क्या कहते हैं, शुद्ध है। और जो भी हम लोग जो लिखते हैं, जो गलतियां होती है उसे कहते हैं अशुद्ध। ठीक है, तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें देखिए आपको कुछ जो है यहाँ पे अभ्यास दिया गया है, तो इसमें आपको बताना है नीचे दिए गए शब्दों के शुद्ध रूप में सही का निशान लगाइए। तो जो भी मैंने आपको बताया तो उसे आप कॉपी में नोट कर सकते हैं। ठीक है, आप अपने नोटबुक में इसे नोट कर लीजिए कि शुद्ध और अशुद्ध क्या है। तो एक बार मैं आपको फिर से रिपीट कर देती हूँ कि शुद्ध अशुद्ध क्या है। कि हर भाषा में वर्तनी यानी कि बातों को लिखने का एक तरीका होता है और लिखते लिखते हमसे कई प्रकार की गलतियाँ होती है। इनमें से कई त्रुटियाँ तो इतनी प्रचलित हो जाती है कि उन्हें ही सही मान लिया जाता है। सही तरह से लिखा गया शब्द शुद्ध है और वर्तनी में जो गलतियाँ होती है वो अशुद्ध शब्द है। ठीक है, तो इतना ही लिखना है और आपको याद करना है। तो चलिए अब हम इसे देख लेते हैं। अब देखिए नीचे दिए गए शब्दों के शुद्ध रूप पर सही का निशान लगाइए। जो शुद्ध रूप है उस पर आपको सही का निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है पहेली, प हमें ऐकार ल में दीर्घिकार, यानी कि ये क्या है, अशुद्ध है। और प हमें एकार ल में दीर्घिकार, तो ये क्या है, शुद्ध है। तो इसमें आपको निशान लगाना है। देखिए अखबार, अखबार कोई भी शब्द नहीं हुआ, अशुद्ध है। और अ ख ब में आकर र अखबार, ये सही है, इसमें टिक लगाएंगे। चाबी, चामी, चामी, ये कोई शब्द नहीं हुआ। और चाबी, ये क्या हुआ, ये शुद्ध है, इसमें टिक लगाएंगे। दूसरी, और ये क्या है, दूसरी, यानी कि दो में दीर्घुकार सौ र में दीर्घिकार, दूसरी और दो हर्षुकार सौ र में दीर्घिकार, ये यानी गलत है। दूसरी ये वाला सही है, तो इसमें टिक लगाना है।
ठीक है, अब देखिए ग्लास है तो ग ल में आकर स गलास और ग में हर्षिकर ल आकर स गिलास, तो ये सही है, इसमें टिक लगा देना है। क हर्षिकर तो आकर ब किताब और क में दीर्घिकर तो आकर ब किताब, यानी कि ये वाला जो है ना ये सही है किताब, तो इसमें टिक लगाएंगे। पौधा और पौधा कौन सा है? औकर ध में आकार, ये वाला सही है, टिक लगा देंगे। सो हर्षिकर र सिर, सौ दीर्घिकर र सिर, तो ये वाला सही है। प में ए कर र पेड़ और प में ऐ कर र पैर, तो ये वाला सही है, टिक लगा देंगे। इसके बाद है स में दीर्घिकर ट में हर्षिकर सीटी और स दीर्घिकर ट में दीर्घिकर सीटी, तो ये वाला सही है। अ ल म में आकर र दीर्घिकर, अ ल म में आकर र में हर्षिकर, तो कौन सा सही है? ये वाला सही है, अलमारी, इसमें टिक लगाएंगे। म छ ल में हर्षिकर, म छ ल में दीर्घिकार, तो ये वाला सही है। म छ ल में दीर्घिकार, इसमें टिक लगा देंगे। ठीक है, तो इसी तरह से आपको लिखना है, आप घर में इसे ज़रूर बनाइए। इसके बाद है नीचे दिए गए शब्दों को शुद्ध करके लिखिए। अब देखिए यहाँ पर जो है ना नीचे शब्द दिए गए हैं जो कि अशुद्ध है, उसे आपको शुद्ध करके लिखना है, सही सही लिखना है। तो देखिए यहाँ पे है सेना, तो ये क्या होगा? सेना। इसे हम कैसे लिखेंगे? सौ में एकार, नौ में आकार, सेना। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे नीचे नौ में हर्षिकर चौ एकार है तो नौ में दीर्घिकार होगा, चौ में एकार, नीचे। अब यहाँ पे है चांद, ठीक है, तो चांद कैसे होगा? चौ में आकार और यहाँ पे चांद बिंदु होगा दो, चांद। ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। पैसा यानी कि पैसा होगा, प में आकार सौ में आकार। ठीक है, उसके बाद देखिए पानी। अब यहाँ पे पानी है तो प में आकार, नौ में दीर्घिकार, पानी। ठीक है, उसके बाद देखिए पीछा, तो प में दीर्घिकार, छ में आकार, पीछा। खरगोश, खरगोश लिखा है लेकिन यहाँ पे होगा क्या? खरगोश। ख र ग में ओकार स, ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। इसके बाद देखिए भालू, तो भ में आकार और ल में दीर्घुकार, भालू। सितार, तो स में हर्षिकार होगा, तो में आकार, र, सितार। छ तो र में दीर्घिकार, छ तो र में दीर्घिकार, छतरी। ठीक है, तो इस तरह से लिखेंगे। आप भी अपने नोटबुक में इस तरह से ही लिखेंगे सही सही करके। ठीक है, इसके बाद है शुद्ध वाक्यों पर सही का निशान लगाइए। जो शुद्ध वाक्य है तो उस पर आपको सही का निशान लगाना है। अब यहाँ पे देखिए दो तरह का दिया गया है। अहमद किताब पढ़ती है, अहमद किताब पढ़ता है, तो अहमद कौन है? एक लड़का है, तो इसके लिए क्या होगा? पढ़ती है का यूज़ नहीं होगा, यानी कि अहमद किताब पढ़ता है, तो ये सही है। ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। मेरे को घर जाना है, ठीक है, या मुझे घर जाना है, तो क्या होगा? जो शुद्ध है, तो मुझे घर जाना है, इसमें टिक लगाएंगे। तुम घर जाएंगे, तुम घर जाएंगे या आप घर जाएंगे, तो कौन सा सही है? आप घर जाएंगे, इसमें टिक लगाएंगे। आप विद्यालय पहुंचा या मैं विद्यालय पहुंचा, तो क्या होगा? मैं विद्यालय पहुंचा, इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है आप यहाँ से जाओ, आप यहाँ से जाइए, तो क्या होगा? आप यहाँ से जाइए, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। वहाँ चार बच्चा है, वहाँ चार बच्चे हैं, तो क्या होगा? शुद्ध, वहाँ चार बच्चे हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे हैं इसलिए यहाँ पे बच्चे होगा। इसके बाद देखिए गांधी जी सच बोलता था, तो गांधी जी सच बोलते थे, ठीक है। तो ये देखिए किसी भी महान पुरुष का नाम अच्छे से लेना चाहिए, तो यहाँ बोलता था नहीं होगा, गांधी जी सच बोलते थे, तो यहाँ पर हम इसमें टिक लगाएंगे। इसके बाद है लड़की आम खाता है, लड़की आम खाती है, तो देखिए जब भी लड़की है तो ये स्त्रीलिंग है, तो इसमें क्या होगा? ता ती, ये ती होगा, ठीक है, जो भी है इसमें आप लिखेंगे लड़की आम खाता है, नहीं होगा, लड़की आम खाती है, ठीक है, तो इसमें हम इसमें टिक लगाएंगे, ती होगा इसमें। उसके बाद है रेशमा कपड़े सिलता है, रेशमा कपड़े सिलती है, तो रेशमा कौन है? लड़की है, ठीक है, तो रेशमा कपड़े सिलती है, इसमें हम टिक लगाएंगे। राधिका मिठाई खाता है, राधिका मिठाई खाती है, तो राधिका लड़की है तो राधिका मिठाई खाती है, इसमें हम टिक लगाएंगे। तो इसमें आपको शुद्ध वाक्य में टिक लगाना है। तो इस तरह से आप इसे बना लेंगे, ठीक है। आप घर में इसका प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे, शुद्ध और अशुद्ध शब्द। ये बहुत सारे आपको शुद्ध अशुद्ध शब्द भी मिल जाएंगे, तो आप उसमें भी प्रैक्टिस कीजिए कि कौन सा शुद्ध है कौन सा अशुद्ध है, ठीक है। तो आप अपने घर में आप अपने मम्मी पापा को भी बोल सकते हैं कि मुझे जो है ना श्रुतलेख होता है, जो कि शुद्ध अशुद्ध लिखने का होता है, वो आप लिखा लिखवा सकते हैं। आप शुद्ध लिखे या अशुद्ध लिखें लिखेंगे तो वो आपका चेक कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप घर में प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरी channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.